हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं आप सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। आज हम आपको मध्यकालीन के सूफी आंदोलन के बारे में कुछ क्वेश्चंस कराने आए हैं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा कौन सा है? पहला क्वेश्चन है, भारत में चिश्तियां सूफी मत को किसने स्थापित किया था? पहले तो ये देख लीजिए कि सूफी सूफी शब्द का मतलब क्या है। सूफी शब्द का मतलब है सफा। सफा का मतलब है साफ या सफा। सफा का मतलब पवित्रता से है, ठीक है। और सूफियों के निवास स्थान को क्या कहते थे? इनके निवास को क्या कहते थे? खानकाह। और सूफी आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ था? यह हुआ था फारस और ईरान से, ठीक है। फारस और ईरान से प्रारंभ हुआ था। तो चलिए पहले क्वेश्चन का आंसर बताइए आप लोग कि सूफी मत को किसने स्थापित किया था? मोइनुद्दीन चिश्ती ने, या ख्वाजा बदरुद्दीन ने, या शेख अहमद सरहिंदी ने, या इनमें से कोई नहीं? तो किसने स्थापित किया था? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती इनका पूरा नाम है, ठीक। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में कौन सूफीवाद की चिश्तियां शाखा का संस्थापक था? सूफीवाद की चिश्तियां शाखा का संस्थापक कौन था? ख्वाजा अबू फद अबू अब्दाल, शेख जियाउद्दीन, ख्वाजा बहाउद्दीन या शेख मुहिद्दीन? तो कौन था सूफीवाद की चिश्तिया शाखा का स्थापक? ये ख्वाजा अबू अब्दाल थे, ठीक है। Option A is the right answer. चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन हमारा है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शिष्य थे? बताना आप सभी लोग, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शिष्य थे? Option A Khwaja Usman Haruni, option B Mir Dard, option C Shah Wali Ullah, option D Khwaja Abdal Chishti. तो मोइनुद्दीन चिश्ती किनके शिष्य थे? ये उस्मान हारूनी के, ठीक है, ख्वाजा उस्मान हारूनी के शिष्य थे। ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सूफी संतों में से कौन एक अजमेर में बस गया था? बताइएगा आप सभी लोग, निम्न में से कौन एक सूफी संत अजमेर में बस गया था? शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, शेख निजामुद्दीन औलिया, शेख सलीम चिश्ती, या इनमें से कोई नहीं? तो कौन बस गया था? ये शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, ठीक है। और ये भारत कब आए थे? ग्यारह सौ बानवे में। किसके साथ? मोहम्मद गोरी के साथ, ठीक है, मोहम्मद गोरी के साथ भारत आए थे। और इनका जन्म कब हुआ था?
एक हज़ार बयालीस में हुआ था और ग्यारह सौ बानवे में भारत आए और बारह सौ छत्तीस में मृत्यु हुई, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच। पांचवा हमारा क्वेश्चन है मित्रों, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर भेंट भेजने वाला प्रथम मराठा सरदार कौन था? बताइएगा आप सभी लोग, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर भेंट भेजने वाला प्रथम मराठा सरदार कौन था? राजा साहू या नवाब अली बहादुर या पेशवा बालाजी विश्वनाथ या पेशवा बालाजी राव? तो कौन था? ये पेशवा राजा साहू, ठीक है। और ये कौन थे? ये शिवाजी के पौत्र थे, ठीक, शिवाजी के पौत्र। और नवाब अली बहादुर कौन था? आप लोगों ने बाजीराव मस्तानी मूवी देखी होगी, तो उनमें ये मस्तानी का बेटा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर छह, शेख निजामुद्दीन औलिया किसके शिष्य थे? बताइएगा आप सभी लोग, शेख निजामुद्दीन औलिया किसके शिष्य थे? किसके शिष्य थे? ऑप्शन ए है शेख अलाउद्दीन साबिर, ऑप्शन बी है बाबा फरीद, ऑप्शन सी है अहमद सरहिंदी, ऑप्शन डी है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। तो किसके शिष्य थे? ये बाबा फरीद के शिष्य थे शेख निजामुद्दीन औलिया। और एक कौन थे? एक तो ये हो गए, एक अलाउद्दीन साबिर, मैं कहाँ लिखूं, इधर लिख देता हूँ, ठीक है, अलाउद्दीन साबिर, दो शिष्य थे इनके, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Next question, question number seven, Nizamuddin Auliya की दरगाह कहाँ स्थित है? बताइएगा आप सभी लोग कि निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए है आगरा, ऑप्शन बी है दिल्ली, ऑप्शन सी है अजमेर, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, या फतेहपुर सीकरी। ऑप्शन डी है फतेहपुर सीकरी। तो इनकी दरगाह कहाँ स्थित है? ये दिल्ली में स्थित है, ठीक है। चलिए हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, किस संत की मान्यता थी कि भक्ति संगीत ईश्वर के निकट पहुंचने का एक साधन है? बताइएगा आप सभी लोग, किस सूफी संत की मान्यता थी कि भक्ति संगीत संगीत ईश्वर के निकट पहुंचने का एक साधन है? बाबा फरीद, मोइनुद्दीन चिश्ती या शाह आलम बुखारी या इनमें से कोई नहीं? तो कौन थे? ये मोइनुद्दीन चिश्ती का मानना था, ठीक है, कि भक्ति भक्ति संगीत ईश्वर के निकट पहुंचने का एक साधन है। निम्न में से कौन चिश्ती सिलसिले से संबंध नहीं है? बताइएगा सभी लोग, कौन चिश्ती सिलसिले से संबंध नहीं है? ऑप्शन ए है कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, ऑप्शन बी है शेख अब्दुल जिलानी, ऑप्शन डी है निजामुद्दीन औलिया, या ऑप्शन डी है निजामुद्दीन औलिया। ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन सी है निजामुद्दीन औलिया। तो चिश्ती सिलसिले से कौन संबंधित नहीं है? ये शेख अबुल जिलानी, ठीक, शेख अबुल जिलानी चिश्ती से नहीं है। ये किस सिलसिले से हैं? ये कादरिया सिलसिले से हैं, ठीक है, कादरिया, कादरिया सिलसिले। और अबुल अबुल फजल के अनुसार कितने सिलसिले हैं? अबुल फजल के अनुसार सिलसिले कितने हैं? बारह सिलसिले हैं, ठीक, बारह सिलसिले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं मित्रों। क्वेश्चन नंबर दस, निम्नलिखित में से किसे भारत का सादी कहा गया है? बताइएगा किसे भारत का सादी कहा गया है? ऑप्शन ए है अमीर खुसरो, ऑप्शन बी है अमीर हसन, ऑप्शन सी है अबू ता, तालिब कलीम, या ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। उससे पहले हम आपको बता दें सूफी वर्ग को कितने भागों में बांटा गया है? सूफी वर्ग इन्हें दो भागों में बांटा गया, ठीक है, सॉरी, पहला भाग है बासरा, दूसरा है बेसरा, ठीक। इनमें क्या डिफरेंस है? इनमें डिफरेंस इतना है कि ये जो शरीयत का कानून यानी इस्लाम का कानून होता था, शरीयत कानून, इस शरीयत कानून को मानते थे, ठीक है, शरीयत कानून को मानते थे और ये शरीयत कानून को नहीं मानते थे, ठीक। बेसरा जो थे, बेसरा को वर्ग के, ये शरीयत कानून को नहीं मानते थे, शरीयत कानून नहीं मानते थे, ठीक, यानी विश्वास नहीं करते थे, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं मित्रों। इसका हो गया नहीं हुआ ना? भारत का सादी किसे कहा जाता था? किसे कहा जाता है? अमीर हसन को कहा जाता है, ठीक, भारत का सादी। ऑप्शन बी हमारा एकदम बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। किस सुल्तान से निजामुद्दीन औलिया भेंट करने से इनकार कर दिए? किस सुल्तान से निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करने से इनकार कर दिया? जलालुद्दीन खिलजी, ऑप्शन बी है गयासुद्दीन तुगलक, ऑप्शन सी है अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन डी है मोहम्मद बिन तुगलक। तो किससे भेंट करने से इनकार कर दिया था? ये अलाउद्दीन खिलजी से, ठीक है, निजामुद्दीन औलिया मिलने से इनकार कर दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, और किनके शिष्य थे निजामुद्दीन औलिया? किसके शिष्य थे? अभी बताया था, हारूनी, ठीक है। ऑप्शन हमारा ए है। पहले देख लीजिए, कौन सूफी संत महबूब ए इलाही कहलाता है? किस सूफी संत को महबूब ए इलाही कहा जाता था? ठीक, महबूब ए इलाही। ऑप्शन है मोइनुद्दीन चिश्ती, ऑप्शन बी है Baba Farid, option C Nizamuddin Auliya, option D है बख्तियार काकी। तो किन्हें महबूब ए इलाही कहा जाता था? ये निजामुद्दीन औलिया को, ठीक। और ये किसके शिष्य थे? ये बाबा फरीद के शिष्य थे। और इनके एक शिष्य का क्या नाम है? अलाउद्दीन साबिर, ठीक। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस सूफी संत के विचारों को सिखों के धर्म ग्रंथ आदि ग्रंथ में संकलित किया गया है? किस सूफी संत के विचारों को सिखों के धर्म ग्रंथ आदि ग्रंथ में संकलित किया गया है? मोइनुद्दीन चिश्ती, ऑप्शन बी है बख्तियार काकी, ऑप्शन सी है फरीद फरीदुद्दीन गज सकर, ऑप्शन डी है निजामुद्दीन औलिया। तो किनके विचारों को सिखों के धर्म ग्रंथ यानी आदि ग्रंथ में संकलित किया गया है? ये फरीदुद्दीन गज सकर, ठीक। ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल राइट आंसर, ओके। चलिए मित्र नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, प्रसिद्ध संत सलीम चिश्ती का कहाँ रहते थे? प्रसिद्ध सूफी संत सलीम चिश्ती कहाँ रहते थे? ऑप्शन ए है अजमेर, ऑप्शन बी है दिल्ली, ऑप्शन सी है फतेहपुर सीकरी, या ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो कहाँ रहते थे सलीम शेख सलीम चिश्ती? ये फतेहपुर सीकरी, ठीक, फतेहपुर सीकरी रहते थे, ठीक। तो हमारा सी ऑप्शन एकदम सही आंसर है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, किसे शेख उल हिंद की पदवी प्रदान की गई थी? किसे शेख उल हिंद की पदवी प्रदान की गई थी? मोइनुद्दीन चिश्ती को, बख्तियार काकी को, या सलीम चिश्ती को, या बाबा फरीद को? तो किन्हें शेख उल हिंद की पदवी प्रदान की गई थी? ये सलीम चिश्ती को शेख उल हिंद की पदवी प्रदान की गई थी, ठीक है, मुगल शासकों द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित सूफीवाद के सिलसिले सिलसिलों में कौन संगीत के विरुद्ध था? इनमें कौन सा सूफीवाद सिलसिला संगीत के विरुद्ध था? बताइएगा आप सभी लोग। कादरिया, चिश्तिया, या सुहरदिया, सुहरदिया, सुहरवर्दिया, सुहरावर्दिया, ठीक, ऑप्शन डी नक्शबंदिया। तो कौन संगीत के विरुद्ध था, कौन सा सिलसिला? ये नक्शबंदिया, ठीक, नक्शबंदिया सिलसिला जो था ये संगीत के विरुद्ध था। अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित सूफी सूफियों में से किसने कृष्ण को औलिया के रूप में माना? इनमें से कौन सा सूफी है जिसने, सूफी संत कौन सा है जिसने कृष्ण को औलिया के रूप में माना? शाह अब्दुल अजीज, शाह वलीउल्लाह, या मीर दर्द, या शाह मोहम्मद गौस। तो किसने कृष्ण को औलिया के रूप में माना? ये शाह मोहम्मद गौस, ठीक है, इन्होंने कृष्ण को औलिया के रूप में माना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका संबंध सूफीवाद से नहीं है? बताइएगा आप सभी लोग, इनमें से किनका संबंध सूफीवाद से नहीं है? ऑप्शन ए है शेख, ऑप्शन बी है खानकाह, ऑप्शन सी है समा, या ऑप्शन डी है उलेमा। तो किनका संबंध सूफीवाद से नहीं है? ये उलेमा का संबंध सूफीवाद से नहीं है, बाकी समा का भी है, खानकाह से भी है और शेख से भी है, ठीक। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, कृष्ण जीवन पर प्रेम वाटिका कृष्ण जीवन पर प्रेम वाटिका काव्य की रचना किसने की थी? बताइएगा कि कृष्ण के जीवन पर प्रेम वाटिका जो रचना हुई थी वो किनके द्वारा की गई थी? सूरदास ने की थी, बिहारी ने, कबीर ने या रसखान द्वारा? तो किसने किया था? ये रसखान द्वारा की गई थी प्रेम वाटिका काव्य की रचना, ठीक है। ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही आंसर है। चलिएगा दोस्तों, अगला क्वेश्चन हमारा है, बारह मासा की रचना किसने की थी? बारह मासा की रचना किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन ए है अमीर खुसरो, ऑप्शन बी है इसामी, ऑप्शन सी है रसखान या ऑप्शन डी मलिक मोहम्मद जायसी। तो बारह मासा किसके द्वारा रचना की गई थी? ये की गई थी मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा, ठीक। ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है, कहाँ पे लगता है? ये सूफी संत हाजी हाजी वारिस अली शाह की मजार कहाँ पे है? देवा शरीफ में या फतेहपुर सीकरी में या गढ़ मुक्तेश्वर में या इनमें से कोई नहीं? तो कहाँ पे है हाजी वारिस अली शाह का मेला? कहाँ लगता है? ये देवा शरीफ में लगता है, ठीक। ये हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, हमारा यहाँ सूफी जो आंदोलन था वो खत्म होता है। आपका अपना साथ बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर सेशन पसंद आया हो तो लाइक भी करिए, ठीक है, और दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद।